Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके Realme के फ़ोन में इस तरीके से ई नेटवर्क आता है, डाटा ऑन करने के बाद ई डी जी ई इस तरीके से लिखा हुआ आता है, four G five G net नहीं चल रहा है आपके स्मार्टफोन में, ई नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बनी रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले काम आपको करना है कि अपने सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है और सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको Realme के सेटिंग ऐप में एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आएंगे तो सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा बैकअप एंड रीसेट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में ही एक ऑप्शन और देखने को मिल जाएगा erase all data factory reset का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फर्स्ट नंबर पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पहले होम स्क्रीन को जो लॉक लगाए रहेंगे उसे आपको डालकर ओपन कर देना है। जैसा कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, जैसा कि मैं पासवर्ड भी लगाया हूँ और फिर अपना फेस लॉक भी लगाया हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड से यहाँ पर इस लॉक को ओपन कर लेता हूँ। लॉक को डालने के बाद इसे ओपन कर लेना और ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेटवर्क से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगी, बग रहेगा, वो आपका ठीक हो जाएगा और आपके स्मार्टफोन से कुछ भी चीज़ डिलीट नहीं होगा। मत सोचिएगा कि रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स करने से फ्रेंड्स आपका कुछ भी डिलीट हो सकता है, तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं है, आपके स्मार्टफोन से कुछ भी चीज़ डिलीट नहीं होगा और ये, ये सिर्फ आपको आपके स्मार्टफोन में जो भी नेटवर्क से रिलेटेड बग रहेगा, वो प्रॉब्लम रहेगी, वो आपका ठीक हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक हो जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपने एक बार इस तरीके से नोटिफिकेशन को नीचे की तरफ स्लाइड कीजिएगा और नीचे की तरफ स्लाइड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक एरोप्लेन मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका फ़ोन का नेटवर्क इस तरीके से हट जाएगा। उसके बाद एरोप्लेन मोड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इसे थोड़ी देर इस तरीके से रखना है, उसके बाद थोड़ी देर बाद इसे एरोप्लेन मोड से हटा देना है। एरोप्लेन मोड से हटाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा और यहाँ पर आपका फोर जी नेट चलने लगेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो फोर जी नेट यहाँ पर शो होने लगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो अपने फोर जी के स्मार्टफोन से, अपने Realme के फ़ोन के स्मार्टफोन से। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।